तो गाइज Almighty Guidance के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो कंप्लीट इंडियन Polity का जो सिलेबस है वो मैं आपके साथ डिस्कस कर बैठा हूँ, यानी इससे जो पहले वीडियो आई थी उसमें मैंने ये आपको बताया था कि किस प्रकार से आपको इंडियन Polity या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को किसी भी एग्जाम के लिए तैयार करना और कौन-कौन से टॉपिक्स आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और कौन-कौन से टॉपिक्स आपको जो है एग्जाम से पहले डेफिनेटली रिवाइज करके जाना है। तो गाइस कंप्लीट इंडियन Polity की सीरीज में मैं आज आपके सामने लेके आया हूं फर्स्ट टॉपिक जो है historical background of Indian Constitution. तो गाइस टॉपिक को शुरू करने से पहले हम कुछ देखते हैं सुंदर वाक्य। तो गाइस क्या है वाक्य देखते हैं। देखिए लिखा है, उठो जागो बढ़ो, उठो जागो बढ़ो और तब तक मत रुको जब तक कि लक्ष्य ना प्राप्त हो जाए। तो गाइस ये स्वामी विवेकानंद के जो हैं सुंदर शब्द हैं। उन्होंने कहा है, क्या कहा कि आप उठ जाओ, जिस भी कंडीशन में हैं, आप जिस भी एज में हैं, आपको अगर Competitive Exam कोई क्लियर करना है तो आपको जो आलस से अब तक आप कर रहे थे गाइज उसको त्यागना पड़ेगा, उसको छोड़ना पड़ेगा। आपको बुक्स उठानी पड़ेंगी, आपको यूट्यूब देखना पड़ेगा, आपको अब तैयारी शुरू करनी पड़ेगी। उठो जागो बढ़ो, क्योंकि ये सारे काम उठना जागना और फिर अपने मन को एक Competitive Exam के लिए तैयार करना गाइज ये लाइफ को आगे बढ़ाने के लिए बहुत जरूरी है। और आपको ये Competitive Exam की तैयारी तब तक करते रहना है जब तक आपका दिल जो चाहता है जिस एग्जाम को क्लियर करना, वो एग्जाम जब तक क्लियर नहीं होता गाइज आपको रुकना नहीं है, आपको तब तक आगे बढ़ना है। और आपको आगे बढ़ने के लिए हर संभव प्रयास Almighty Guidance का यूट्यूब चैनल कर रहा है। तो गाइस इस प्रकार की सुंदर कोटेशंस अगर आप आपके पास होती हैं या कोटेशंस के अलावा आप किसी टॉपिक को समझ नहीं पा रहे हैं या आप कोई और सुजेशन देना चाहते हैं तो गाइज आप Almighty Guidance के यूट्यूब चैनल को सीधा आप डायरेक्ट लिंक कर सकते हैं। वो कैसे? आपको क्या करना है कि आपको ईमेल पर जाकर एक मेल करना है almightyguidance@gmail.com। इसके अलावा आप टेलीग्राम पर भी इसे ज्वाइन कर सकते हैं Almighty Guidance के नाम से, आप फेसबुक पर भी कनेक्ट हो सकते हैं। तो गाइज ये सब सुंदर विचार जो हैं आप जैसे लर्नर्स के द्वारा ही almightyguidance@gmail.com पर लगातार भेजे जा रहे हैं। तो गाइज इंडियन Polity में हमको क्या पढ़ना है, देखिए जो क्या पढ़ना है, कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, ये मैंने सारे आपको बता दिए हुए हैं। और इस लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको एक बाइबल ऑफ इंडियन Polity जो लक्ष्मीकांत का सिक्स्थ एडिशन है गाइज ये परचेज करना है। अगर आपके पास हार्ड कॉपी नहीं है आप पीडीएफ भी ले सकते हैं। आपको मैंने जो ईमेल एड्रेस बताया इस पर आप मेल करिए और आपको तुरंत मिल जाएगी। इसके अलावा आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को अगर ओरिजिनल फॉर्म में पढ़ना चाहते हैं तो आपको ये यूनिवर्सल का the constitution of India bare act लेना होगा। तो गाइज ये सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूं।
अब देखिए कि जो जो टॉपिक्स हमने कवर करने हैं ये भी मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया, तो इसमें हम डायरेक्ट क्लासेस अब शुरू कर रहे हैं। तो आज हम क्या पढ़ रहे हैं, historical background of Indian constitution. हम ये देखेंगे सब डिटेल में कि किन किन परिस्थितियों में ऐसा महसूस हुआ कि अब एक जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है उसकी रिक्वायरमेंट है। तो गाइस ये सारा देखने से पहले मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूं कि ये सब कॉन्स्टिट्यूशन का जो कंसेप्ट है ये हमने बहुत सारे देशों को देखकर उठाया है, लेकिन जो इसमें मेजॉरिटी है वो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन की है। वो क्यों है? क्योंकि जो ब्रिटिशर्स थे ये 1600 ईस्वी में, ईयर 1600 में, 1600 में ये इंडिया में आते हैं एज अ ट्रेडिंग कंपनी, और उसके बाद धीरे धीरे ये यहाँ पर इनको दीवानी राइट्स मिलते हैं, ये एडमिनिस्ट्रेशन में घुसते हैं। उसके बाद करते करते एक ऐसा टाइम आता है कि जो पूरा इंडिया है उसे ही ब्रिटिश इंडिया कहा जाने लगा। तो गाइज इसको हम डिटेल में इस वीडियो को, यानी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की या इंडियन Polity को, इसको मैं दो भागों में डिवाइड कर रहा हूं। तो एक भाग में हम देखेंगे कि किस प्रकार से जो है 1857 का जो विद्रोह होता है उसको इस पार्ट में कवर करेंगे, उसके बाद क्या होता है वो नेक्स्ट कवर में। तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये चीज बता दूं कि ये जो historical background of Indian constitution है ये सिलेबस आपका ओवरलैपिंग है, क्योंकि जब आप मॉडर्न इंडियन History पढ़ेंगे तो गाइस उसमें भी आपके पास फ्रीडम स्ट्रगल है, और अगर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं तो इसमें हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का एक पर्टिकुलर टॉपिक है। तो गाइस अगर आप ये हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पढ़ रहे हैं तो आपका मॉडर्न इंडियन History भी कवर हो रहा है और आपकी Polity भी कवर हो रही है। तो गाइस देखते हैं, देखिए the Britishers came to India in the year 1600 as traders, कि ये व्यापार करने के लिए East India Company, British East India Company Bharat में आती है in the form of East India Company which had the exclusive right of trading in India under a charter granted by Queen Elizabeth I. तो गाइस ये क्या होता है कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है इसे एक ऑर्डर, यानी ये चार्टर उसे कहते हैं फरमान, कि जो ब्रिटिश की तब क्वीन थी एलिजाबेथ वन, वो इनको एक, एक प्रकार की परमिशन देती है, लीगल या राजा के द्वारा दी गई परमिशन या लीगल परमिशन को हम चार्टर कहेंगे, और यही चार्टर देती है क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट जो है ईस्ट इंडिया कंपनी को। कब देती है? 1600 में, कि ये भारत में ट्रेड करे और ये राइट भारत के साथ ट्रेड करने का इनके पास एक्सक्लूसिव राइट था, यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अलावा और कोई भी मर्चेंट जो है इंडिया में ट्रेड करने के लिए नहीं आता, आ सकता था इसके अंडर। तो गाइस एक्सक्लूसिव का होता है कि सिर्फ इन्हीं के पास था, इनके अलावा और किसी के पास नहीं था। इन द ईयर 1765, तो गाइस ये 1600 में आते हैं, धीरे धीरे ट्रेड करते हैं, लेकिन जैसे ही ये ट्रेड करते हैं तो ये देखते हैं कि इंडियंस जो हैं उनकी एजुकेशन इतनी बढ़िया नहीं है, इंडियंस में क्या है जो सुपरस्टिशंस हैं बहुत ज्यादा हैं। तो गाइज इन सारी जो प्रॉब्लम्स थी इंडिया में, आप कह सकते हैं कि सोशल लेवल्स थे, उनका ये फायदा उठाते हैं। और क्या होता है कि in the year 1765 the company which till now had purely trading functions obtained the Diwani rights. तो गाइस इससे पहले क्या होता है कि 1765 में, नेक्स्ट स्लाइड्स में आपको बताऊंगा कि जैसे बैटल ऑफ प्लासी होती है, बैटल ऑफ, अ, बक्सर होती है, तो ये सारी बैटल्स में जब ब्रिटिशर्स जीतते हैं तो 1765 में इनको दीवानी राइट्स मिलता है। और दीवानी राइट्स किससे मिलता है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो ये मिलता है इनको शुजाउद्दौला, और इनकी ट्रीटी होती है रॉबर्ट क्लाइव और शुजाउद्दौला की ट्रीटी होती है, जिसे कहा जाता है कि फर्स्ट ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, जो 1765 में बैटल ऑफ बक्सर 1764 के बाद हुई थी। तो ये ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद इनको दीवानी राइट्स प्रोवाइड करती है किनको, British East India Company. This started its career as a territorial power in the year 1858. In the wake of the Sepoy Mutiny, the British Crown assumed direct responsibility of the governance of India. तो गाइस जब ये ट्रीटी होती है, ब्रिटिशर्स को दीवानी राइट्स जो है मिल जाते हैं, तो इसके बाद इनका टेरिटोरियल पावर कि एक एरिया के ऊपर पर्टिकुलर अथॉरिटी, एक एरिया के ऊपर पर्टिकुलर पावर, अधिकार, तो ये इनका सिलसिला ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में शुरू हो जाता है। इन द ईयर 1858, उसके बाद अठारह सौ सत्तावन में एक क्या होता है कि स्पाई म्यूटनी होती है। हालांकि ये 1857 लेट शुरू होती है और 1858 में भी जाता है। तो यहाँ पर ये कहते हैं कि 1858 में जब स्पाई म्यूटनी या जो रिवॉल्ट ऑफ 1857 होता है उसका एंड 1858 में होता है। तो क्या होता है कि ब्रिटिश क्राउन जो होता है, ब्रिटिश क्राउन जैसे आज की डेट में सऊदी अरबिया में मोहम्मद बिन सलमान है, तो वह क्राउन प्रिंस हैं कि हायरार्किकल क्राउन का होता है कि कोई इलेक्शन नहीं होते, कोई डेमोक्रेसी नहीं है, बाप है उसके आगे बेटा या बेटी होगी, उसके आगे बेटा या बेटी होगी, यानी हायरार्किकल होगा। तो यही सिस्टम था कि ब्रिटिश क्राउन ने 1858 में एक एक्ट आता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, तो ये ब्रिटिश क्राउन थे जो ब्रिटिश ब्रिटेन के रूलर्स थे, वो इंडिया में जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की पॉलिसी थी, गवर्नेंस थी, उसको डायरेक्टली अपने हैंडओवर अपने अंडरटेक कर लेते हैं। और उसके बाद जो है ये इंडिया पहले अठारह सौ अठवंजा से पहले यानी 1858 से पहले ये ईस्ट इंडिया कंपनी के अंडर भारत हुआ करता था, लेकिन 1858 का जैसे ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आता है तो ये डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके बाद उसको कहता है कि ये ब्रिटिश क्राउन इंडिया है।
This rule continued until India was granted independence on August 15 1947। तो गाइस ये कब तक चलता रहा? ये जब भारत की आजादी होती है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो तब तक ये ब्रिटिशर्स का रूल जो है इंडिया में चलता रहता है। तो गाइस देखते हैं कि क्या लिखा है। With the independence came the, जैसे ही भारत आजाद होता है तो आजाद होने के बाद इतना वास्ट एरिया है, वास्ट पॉपुलेशन है, सबको कंट्रोल करने के लिए एक लीगल डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है, तो उसे ही क्या कहते हैं कि constitution. Hence, a constituent assembly was formed for this purpose in the year 1946 and on January 26, 1950 the constitution came into being. अब कॉन्स्टिट्यूशन की जब जरूरत पड़ती है तो एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है उसका फॉर्मेशन किया जाता है 1946 में। ये तब किया जाता है ब्रिटिशर्स के द्वारा कि जब उनको लगता है कि अब हमें भारत को आजादी देनी ही देनी है। तो गाइस 1946 में ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बैठती है और उसके बाद ये कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम करती है 26 ऑफ नवंबर 1949 को। तो किसी कारणवश ये है, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है ये इंप्लीमेंट होता है, it came into force on 26 of January 1950। However, various features of the Indian Constitution and polity have their roots in the British rule. तो गाइस क्यों इंडियन Polity में इसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पढ़ी जाती है? क्योंकि जितना भी ये कॉन्स्टिट्यूशन भारत के कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने बनाया तो इसमें काफी सारे जो फीचर्स थे वो ऑलरेडी जो ब्रिटिश ब्रिटिशर्स थे इंडिया में लगभग 200 सालों से रूल कर रहे थे, उनके काफी सारे एक्ट्स में से इन्होंने ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में भी कुछ फीचर्स उठाए। These events have greatly influenced our constitution and polity. अब देखते हैं हम डिटेल में देखेंगे कि किस प्रकार के कौन-कौन से एक्ट्स जो हैं, कौन-कौन से चार्टर्स या कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूशन या लीगल एक्शंस जो हैं वो ब्रिटिश इंडिया लेती है, यानी जो ब्रिटिश इंडिया के ड्यूरेशन में ब्रिटिश रूलर्स होते हैं वो लेते हैं। और उसके बाद जब भारत की आजादी होती है यानी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक किस प्रकार के पिछले लॉज को आगे इन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के साथ जोड़ा जाता है। तो गाइस इसको हम डिटेल में देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि अठारह सौ अट्ठावन से पहले जो कंपनीज रूल था, यानी 1773 में एक रेगुलेटिंग एक्ट आता है और तभी से असल में जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में रूल शुरू हो जाता है। और ये कब तक चलता है? 1858 तक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल चलता है। और जैसे ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 आता है तो उसके बाद ब्रिटिश क्राउन रूल जो चल पड़ता है और ये कब तक रहता है? 1947 में। तो गाइस आज की क्लास में मैं आपको सिर्फ इसका ए पार्ट बताऊंगा। ए पार्ट में क्या है कि कंपनी रूल क्या है, रेगुलेटिंग सॉरी ये रेगुलेटिंग एक्ट जो है ये क्या है, इसके बाद इसको क्या जरूरत पड़ी अमेंडमेंट करने की। तो ये इसके बाद देखिए सबसे पहले आपको ये डेट्स भी पूछी जा सकती हैं। जैसे आपसे ये डायरेक्ट क्वेश्चन अगर आप किसी मेंस की लिख रहे हैं मेंस का क्वेश्चन, तो आपसे ये सीधा पूछा जा सकता है कि discuss the historical background of Indian constitution during the company rule. तो गाइस ये आपको सारी चीजें लिखनी है।
तो देखिए रेगुलेटिंग एक्ट आता है 1773 में, उसके बाद अमेंडिंग एक्ट आता है जो अमेंड करता है रेगुलेटिंग एक्ट में कुछ ड्रॉबैक्स हैं, इसको अमेंड करने के लिए 1781 में एक एक्ट, एक्ट आता है। उसके बाद पिट्स इंडिया एक्ट आता है जो 1784 में आता है। तो गाइस इसके बाद जो है अलग-अलग चार्टर्स जो हैं ब्रिटिश क्यून की तरफ से अलग-अलग आते हैं। जैसे 1793 में कुछ ऐसा एक चार्टर आता है कि जो कंपनी के रूल को रेगुलेट करता है कि नेक्स्ट 20 इयर्स के लिए किस प्रकार से कंपनी रूल करेगी। 93 में आता है। उसके बाद फिर से जब ये 1813 में एक्सपायर होता है ये चार्टर, नया चार्टर आ जाता है। उसके बाद 1833 में आता है, फिर जब ये एक्सपायर होता है तो 1853 में आ जाता है। तो गाइस सबसे पहले आज हम देखेंगे कि ये रेगुलेटिंग एक्ट यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जैसे ही भारत में आती है और ये अपना एडमिनिस्ट्रेशन में पांव जमाती है, यानी भारत की जो अर्थव्यवस्था थी या जो राज्य व्यवस्था थी उसमें ये भी दखलबाजी करती है, तो क्या जरूरत थी इंग्लैंड को, ब्रिटेन को क्या जरूरत पड़ी कि रेगुलेटिंग एक्ट लाया जाए। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि रेगुलेटिंग एक्ट लाने के लिए या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को इंडिया में एस्टेब्लिश करने के लिए इस आदमी का बहुत बड़ा रोल था। ये कौन था? ये था रॉबर्ट क्लाइव। देखिए क्या लिखा हुआ है, Robert Clive was appointed as clerk in the service of the East India Company in 1743। तो गाइस ये सिर्फ 18 साल का था जिसे एक क्लर्क की पोस्ट पर ईस्ट इंडिया कंपनी में अपॉइंट किया जाता है। लेकिन जैसे ही ये आता है भारत में तो उसके बाद एक तो इसके अंदर हुनर भी है, इसके अंदर बोल्डनेस है, इसके अंदर टेक्निक्स हैं, युद्ध कुशल है इसके अंदर। तो ये क्या करता है, जैसे ही आता है the siege of Arcot, Arcot एक कर्नाटका, मॉडर्न कर्नाटका में जो है एक एरिया पड़ता है, तो वहां पर ये अटैक करता है और वहां से ये बैटल जीत जाता है, आर्कोट की बैटल जीत जाता है और उसके बाद इस एरिया को सीज करता है। During second Carnatic war gave a major boost to his career and he became deputy governor of Fort Saint David at Cuddalore in 1755। तो गाइस ये कुडालोर तमिलनाडु में एक जगह है। तो तमिलनाडु जैसे ही ब्रिटिशर्स आते हैं तो ये सबसे पहले अपना जो एरिया है कैप्चर करते हैं वो तमिलनाडु डाउन साउथ में ही करते हैं। तो गाइस क्या होता है कि इस एरिया का जैसे ही आर्कोट की बैटल जीतता है रॉबर्ट क्लाइव, तो इसको क्या किया जाता है कि इसको डिप्टी गवर्नर बना दिया जाता है इस कुडालोर एरिया का। उसके बाद 1755 में डिप्टी गवर्नर बनने के बाद ये क्या रहता है, from the year 1758 to 1760 and then 1765 to 1767 he remained the governor of the presidency of Fort William. तो गाइस इस जिसको आज की मॉडर्न डेट में हम चेन्नई या तमिलनाडु कहते हैं, तो ये सारा एरिया किसमें आता था, फोर्ट विलियम में। तो जैसे ही ये 1757 में बैटल ऑफ बक्सर लड़ता है, बैटल ऑफ प्लासी, और उसके बाद 1764 में बैटल ऑफ बक्सर होती है। तो गाइज इन सबको जीतने के बाद इसको क्या बनाया जाता है कि governor of the presidency of Fort William, Fort William का जो एरिया है उसमें इसको गवर्नर बनाया जाता है।
During his tenure, British East India Company won battles of Plassey, Battle of Chinsura and Battle of Buxar. तो गाइस प्लासी की बैटल 1757 में होती है, उसे भी रॉबर्ट क्लाइव जिताते हैं। उसके बाद चिनसुरा में भी ये मेन लीडर होते हैं, मेन हीरो होते हैं, बैटल ऑफ बक्सर में भी। All these battles paved the way for British conquest of North India. तो गाइस जैसे ही ये बैटल्स जीती जाती हैं रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा with the help of British East India Company की जो आर्मी होती है उनके द्वारा, तो क्या करते हैं कि ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का नॉर्दर्न इंडिया में पांव जमना शुरू हो जाता है। After winning the battle of Plassey, the 35 year old young man Clive returned to England in 1760 with a fortune of 3 lakh pounds and a rent of 27,000 pounds per year. तो गाइस क्या होता है कि रॉबर्ट क्लाइव जैसे ही एडमिनिस्ट्रेशन में आते हैं यहां पर भारत में, तो इन्होंने करप्शन, यानी अगर मैं कहूं कि करप्शन ही एक ऐसा कारण था कि जिसने ब्रिटिश ब्रिटिशर्स को यानी ब्रिटेन की क्वीन को ये मजबूर कर दिया कि जो British East India Company India में है इसको रेगुलेट किया जाए। तो गाइस जब ये आता है तो एज अ क्लर्क की पोस्ट पे आते हैं, लेकिन जब ये जाते हैं तो इनके पास तीन लाख पाउंड्स की कैश होती है, इनके पास फॉर्चून, और इनके कुछ ऐसे इन्होंने अपने घर और रेंट पे कुछ ऐसी बिल्डिंग्स थी कि जिनका पर ईयर कितना रेंट आता था, 27,000 पाउंड्स। ये तब की बात की जा रही है सेवनटीन हंड्रेड, सॉरी, 1760 की। तो गाइज आज भी तीन लाख पाउंड बनाना बहुत मुश्किल है, लेकिन उस समय इन्होंने इतनी करप्शन की, सिर्फ रॉबर्ट क्लाइव ने ही नहीं की, बल्कि इनके साथ जितने भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिशियल्स थे सबने मिलकर की। तो गाइस यही कारण होता है कि जब रॉबर्ट क्लाइव वापस इंग्लैंड में जाते हैं तो इनके ऊपर करप्शन के चार्जेस लगते हैं और इन्हीं चार्जेस से तंग आकर भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया को यानी ब्रिटिशर्स के रूल को 200 साल तक चलने की जो नींव रॉबर्ट क्लाइव रखते हैं वो इंग्लैंड में जाकर करप्शन के चार्जेस में फंसकर खुद को सुसाइड कर देते हैं। तो गाइस अब क्या जरूरत पड़ी कि कंपनी रूल जो 1773 से 1858 में चला उसमें रेगुलेटिंग एक्ट लाने की, तो मैंने आपको डिटेल में बता दिया कि इतनी करप्शन चल गई थी कि ब्रिटिशर्स को यानी ब्रिटेन की जो क्वीन थी उसको मजबूर होना पड़ा कि इस कंपनी को रेगुलेट किया जाए कि किस प्रकार से आप जो है इंडिया में ट्रेड करोगे, इन सब के ऊपर लीगल एक्शन, एक प्रकार का चार्टर जो है वो क्वीन ने इनको दिया। अब रेगुलेटिंग एक्ट आता है 1773 में, तो इसके अंडर क्या होता है, this act was of great constitutional importance है। तो गाइज यहां से ही शुरुआत होती है कि भारत में किस प्रकार से लाज जो है, किस प्रकार से प्रजा एक राजा के अंडर रहेगी। अब 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में क्या प्रोविजंस थे वो भी हम देखेंगे, लेकिन इसकी कॉन्स्टिट्यूशन इंपॉर्टेंस इसलिए थी क्योंकि It was the first step taken by the British government to control and regulate the affairs of the East India Company in India. Guys, East India Company जो है ब्रिटिशर्स की, ये 1600 में आती है, लेकिन इसको फर्स्ट स्टेप हम कहेंगे रेगुलेटिंग एक्ट जो है फर्स्ट टाइम इस ईस्ट इंडिया कंपनी को रेगुलेट, यानी इनको किस प्रकार से कंट्रोल में रहना है या रेगुलेशंस देनी है अपनी, किस प्रकार से ट्रेड करना है इंडिया में, इन सबको रेगुलेट करने का काम कौन करता है? रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773। सेकंड कह रहा है it recognised for the first time the political and administrative functions of the company. हालाँकि काफी साल पहले से ही कंपनी जो थी वो इंडिया में पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस को अंजाम दे रही थी, लेकिन जो ब्रिटेन की पार्लियामेंट थी या ब्रिटिश जो क्वीन थी उसने फर्स्ट टाइम इनको रिकॉग्नाइज किया through the regulating act of 1773। It laid laid the foundations of central administration in India. तो गाइस ये रेगुलेटिंग एक्ट में कुछ ऐसे फीचर्स हैं कि जिसमें एक जो पावर्स की सेंट्रलाइजेशन थी, एडमिनिस्ट्रेशन की सेंट्रलाइजेशन थी, उसको अंजाम दिया गया। अब हम देखते हैं डिटेल में कि रेगुलेटिंग एक्ट के फीचर्स क्या थे और जो आज भी हम जो है अपने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में देखते हैं। The features of this act were as follows. सबसे पहला क्या फीचर था? It designated the governor of Bengal as the governor general of Bengal. तो गाइस सबसे पहले आपको ये पूछा जा सकता है कि governor of change, sorry, governor of Bengal की टर्म को चेंज करके गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल किसने, कौन से एक्ट ने या कौन से चार्टर ने दिया ये नाम? तो ये दिया रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 ने। तो इसमें क्या किया गया कि जो गवर्नर ऑफ बंगाल था उसका नाम चेंज करके, उसकी पोजीशन पोस्ट को चेंज करके गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया गया and created an executive council of 4 members to assist him. और 4 मेंबर्स की एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनाई गई कि जो हेल्प करेगी एडमिनिस्ट्रेटिव, पॉलिटिकल जितने भी अफेयर्स होते हैं स्टेट को, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को। और फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन था बना भारत का? वो थे लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स। तो गाइस के ही एग्जाम में ये पूछा जा चुका है, तो आप भी ऐसे क्वेश्चन के आने की संभावना रखिए। सेकंड इसका फीचर क्या था कि it made the governors of Bombay and Madras presidencies subordinate to the governor general of Bengal, कि जो बॉम्बे और मद्रास के गवर्नर्स थे उनको सबॉर्डिनेट, उनको अंडर बना दिया गया किसके गवर्नर जनरल, यानी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के अंडर आ गए ये दोनों बॉम्बे और मद्रास के जो गवर्नर्स थे। Unlike earlier when the three presidencies were independent of one another. तो इससे पहले क्या होता था रेगुलेटिंग एक्ट से पहले कि जो गवर्नर ऑफ बंगाल था, गवर्नर ऑफ उड़ीसा था, गवर्नर, गवर्नर ऑफ बॉम्बे था, वो सारे इंडिपेंडेंट थे, एक दूसरे से उनका कुछ नहीं था। लेकिन ये रेगुलेटिंग एक्ट जो है ये बॉम्बे और मद्रास के गवर्नर को अंडर ले आता है, सबॉर्डिनेट बना देता है किसके, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के। सेकंड कह रहा है it provided for the establishment of a supreme court at Calcutta in the year 1774 comprising one chief justice and 3 other जजेस। तो गाइस ये भी आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
तो रेगुलेटिंग एक्ट में एक सुप्रीम कोर्ट को एस्टेब्लिश करने का प्रोविजन भी था। अब ये था कि अगर किसी गवर्नर जनरल का अगर कोई डिसीजन ठीक ना हो तो लोग जो है अपील कर सके सुप्रीम कोर्ट में। तो गाइज इसलिए इसको बनाया गया। It prohibited the servants of the company for engaging in any private trade or accepting presents or bribes from the natives. तो गाइस इस रेगुलेटिंग एक्ट में इतना शिकंजा कसा कि उन्होंने कि कितने भी जो जितने भी सर्वेंट्स थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के इंडिया में, ये इससे पहले अलग प्रकार के जो हैं ब्राइब्स लेते थे या फिर गिफ्ट्स लेते थे जो जहां के स्थानीय लोग थे, लेकिन इस रेगुलेटिंग एक्ट ने ये सब बंद कर दिया। तो गाइस इसके बाद हम देखते हैं कि इसके बाद कौन सा कानून आया। रेगुलेटिंग एक्ट के बाद क्या आया कि पिट्स इंडिया एक्ट आया, यानी कुछ कमियां थी रेगुलेटिंग एक्ट में और उसके बाद पिट्स इंडिया एक्ट आया, ये 1784 में आया। अब इसके क्या फीचर्स थे देखिए, सबसे पहला जो रेगुलेटिंग एक्ट में हमने देखा कि रेगुलेट किया कंपनी को, लेकिन उसके किस प्रकार के फंक्शंस हैं ये रेगुलेटिंग एक्ट ने नहीं बताया। तो ये, ये सब बताने का काम किसने किया, पिट्स इंडिया एक्ट ने। तो Pitt's India Act distinguished between the commercial and political functions of the company, कि किस प्रकार के ट्रेडिंग फंक्शंस होंगे, किस प्रकार के पॉलिटिक, पॉलिटिकल फंक्शंस होंगे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, ये सब कौन बताता है, ये पिट्स इंडिया एक्ट बताता है। It allowed the court of directors to manage the commercial affairs but created a new body. तो गाइस देखिए ये समझने वाली बात है कि कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की एक जो कमेटी थी उसने क्या करना था कि जितने भी ट्रेडिंग जो अफेयर्स थे उनको कौन देखेगा, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, और एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनाया गया जो पॉलिटिकल अफेयर्स को देखेगा। तो गाइस आपसे ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो डुअल सिस्टम था गवर्नमेंट का ये कौन से एक्ट में आया, तो ये पिट्स इंडिया एक्ट में आया। It empowered the Board of Control to supervise and direct all operations of the civil and military government or revenues of the British possessions in India. कि इंडिया में जितनी भी ब्रिटिशर्स की पोजेशंस थी, चाहे वो टेरिटरीज थी, मिलिट्री थी या कुछ भी था, तो उन सबको सुपरवाइज करना, उन सबको देखना, ये एम्पावर किया गया इस पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा किसको, बोर्ड ऑफ कंट्रोल को। Thus the act was significant for two reasons. देखिए इसकी जो इंपॉर्टेंस है वो दो वजह के कारण थी। क्या थी? First, the company's territories in India were for the first time called the British possessions in India. तो इससे पहले जो है वो भारत के ऊपर ब्रिटिशर्स का जो अधिकार था वो नहीं दर्शाया जाता था, लेकिन पिट्स इंडिया एक्ट के अंडर क्या कहा गया कि ये जो टेरिटरीज हैं जिनके ऊपर ब्रिटिशर्स रूल कर रहे हैं, they are the Britishers possessions in India. और दूसरा क्या था कि the British government was given the supreme control over companies affairs and its administration India, कि किस प्रकार से कंपनी जो है इंडिया में काम कर रही है, उसकी व्यवस्था क्या होनी चाहिए, ये सब डायरेक्ट कंट्रोल में आ गया था किसके, ब्रिटिश गवर्नमेंट के। तो गाइस इसके बाद 1784 के बाद एक एक्ट आता है 1786 में। उसमें क्या होता है गाइस, 1786 ये वही पीरियड है जब सतारह सौ सतासी में यानी 1787 में जो ब्रिटिशर्स थे ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका तब सिर्फ अमेरिका हुआ करता था, तो अमेरिका से ये भागते हैं, यानी अमेरिकन रेवोल्यूशन चल रही थी। तो ये लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है 1880, सॉरी, 1786 में इंडिया में आने से पहले ये अमेरिका में एक गवर्नर जनरल हुआ करते थे। तो जैसे ही वहां पर अमेरिका की आजादी होती है फिर इनको वहां से उठाकर इंडिया में भेज दिया जाता है। In the year 1786 Lord Cornwallis was appointed as the Governor General of Bengal. तो वहां से उठा के, यानी अमेरिका से उठा के इनको बंगाल में बिठा दिया जाता है। किस पोस्ट पे? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। लेकिन ये आते हैं विद टू डिमांड्स। इनकी दो डिमांड्स होती हैं कि अगर आप ये मेरी फुलफिल करोगे तो मैं इंडिया में जाऊंगा। क्या क्या डिमांड्स थी ये? एक तो ये डिमांड थी कि he should be given power to override the decision of his council in special cases, कि जो भी इनकी कैबिनेट इनकी असिस्टेंस के लिए इनको असिस्ट करेगी डिसीजन मेकिंग में, कुछ स्पेशल केसेस में अगर इनको जरूरत पड़ी तो उनकी जो असिस्टेंस या गाइडेंस और काउंसलिंग है उसको ये ओवरराइड कर सकते हैं, लेकिन इन स्पेशल केसेस, यानी कुछ स्पेशल केसेस में ये अपनी डिस्क्रिप्शन यूज कर सकते हैं। सेकंड कि जितनी भी इंडिया में ब्रिटिशर्स की आर्मी है ये उसके भी हेड होंगे, यानी आर्मी का हेड जो ब्रिटिश आर्मी इंडिया में है उसका हेड कोई और नहीं होगा, खुद होगा कौन? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, और ये थे Lord Cornwallis. Accordingly the act of 1786 was enacted to make both the provision. तो गाइस इन्हीं सब लॉर्ड कॉर्नवालिस की बात को सुनने के लिए 1808, सॉरी, 1786 में एक एक्ट आता है और वो इस प्रकार की प्रोविजंस बनाता है। अब क्या है इसके बाद देखते हैं। देखिए ये तो गवर्नर जनरल जो बंगाल के थे लॉर्ड कॉर्नवालिस, उनको तो ये जो है 1786 में मिल गई, लेकिन इसके बाद इसमें भी कुछ कमियां रही और वो कमियां सारी दूर की जाती हैं 1793 में। तो गाइस क्या है इसमें, ये जो चार्टर आता है 1793 में, इसके कुछ फीचर्स थे, वो क्या है, it extended the overriding power given to Lord Cornwallis. जो 1786 में लॉर्ड कॉर्नवालिस को ओवरराइडिंग की पावर्स मिलती हैं वो उससे आगे इस एक्ट के द्वारा बनाई जाती हैं कि इसके लॉर्ड कॉर्नवालिस के बाद भी जो गवर्नर जनरल्स आएंगे या गवर्नर्स ऑफ प्रेसिडेंसीज होंगे वो भी कुछ स्पेशल केसेस में जो है ओवर, ओवरराइड कर सकते हैं जो उनकी कैबिनेट की काउंसिल है या उनकी कैबिनेट की जो उनकी असिस्टेंस है। सेकंड कहा कि it gave the governor general more powers and control over the governments of the subordinate presidencies of Bombay and Madras, कि इससे पहले भी हालांकि जो बम्बे और मद्रास की प्रेसिडेंसी थी वो सबॉर्डिनेट थी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के, लेकिन ये एक्ट और उनकी पावर को लेकर किस में वेस्ट कर देता है, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल में।
It extended the trade monopoly of the company in India for another period of 20 years. तो गाइस ये चार्टर एक्ट ऑफ 1793 ये रेगुलेट करता है और एक्सटेंड कर देता है कि जो ट्रेड की मोनोपोली है, यानी ट्रेड पर दबदबा है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो इंडिया में, ये नेक्स्ट 20 इयर्स तक ऐसा ही रहेगा, यानी 1793 से 1813 तक रहेगा। ये इस प्रकार के प्रोविजंस थे इस एक्ट के 1793 में। It laid down that the members of the board of control and the, their staff were henceforth to be paid out of the Indian revenues. तो गाइस इसमें ये भी एक्ट में प्रोविजन किया जाता है कि जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल या जितने भी ऑफिशियल्स हैं ब्रिटिशर्स के इंडिया में, उन सब की सैलरी जो है, जो इंडिया से रेवेन्यू दीवानी राइट्स के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया इकट्ठा कर रही है, उसी में से इनको पे किया जाएगा। तो गाइस ये सारे प्रोविजंस किसके थे? चार्टर एक्ट ऑफ 1793। तो गाइस जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं कि ये 20 सालों का प्रोविजन था। अब 20 सालों के बाद 1813 में जो एक्ट आता है उसके कुछ प्रोविजंस देखते हैं। It abolished the trade monopoly of the company in India. तो गाइस इससे पहले क्या किया कि जो ट्रेड मोनोपोली थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की 1793 के एक्ट ने उसको 20 सालों के लिए एक्सटेंड किया। लेकिन 1813 में क्या हुआ कि वो ट्रेड मोनोपोली उसको खत्म कर देती है ब्रिटिशर्स की। क्यों? The Indian trade was thrown open to all the British merchants. देखिए अब कंट्रोल जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट का वो लगातार कंपनी के ऊपर बढ़ रहा है। इससे पहले सिर्फ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ही इंडिया में ट्रेड कर सकती थी, लेकिन 1813 का जो चार्टर आता है इसके अकॉर्डिंग सिर्फ इनकी मोनोपोली नहीं होगी, ब्रिटेन का कोई भी ट्रेडर जो है इंडिया में आके ट्रेड कर सकता है। However, it continued the monopoly of the company over trade in tea and trade with China. हालांकि ये कंप्लीटली अबॉलिश नहीं किया गया, अगर टी की फील्ड में या चाइना के साथ कोई ट्रेड करना है तो वो सिर्फ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया करेगी। इसके अलावा अगर किसी फील्ड में ट्रेड होता है तो उसमें कोई भी ब्रिटेन का ट्रेडर जो है यहां पर आ सकता है। It asserted the sovereignty of the British crown over the company's territories in India. तो गाइस इस एक्ट में यह भी किया गया कि जो फाइनल डिसीजन होगा कंपनी रूल का इंडिया में, उसकी डायरेक्शन जो है ब्रिटिश क्राउन की होगी, यानी जो ब्रिटेन की क्वीन है उसी के ऑर्डर के अंडर ये कंपनी इंडिया में एडमिनिस्ट्रेशन का काम काज करेगी। नेक्स्ट कह रहा है it allowed the Christian missionaries to come to India for the purpose of enlightening the people. कि इसके अलावा क्रिश्चियन मिशनरीज जो क्रिश्चियन धर्म का प्रचार करें, ये भी इस एक्ट में प्रोविजन किया गया कि वो इंडिया में आ सकते हैं और इंडिया में भी जो लोग चाहें तो उनको क्रिश्चियन बनाया जा सकता है। It provided for the spread of Western education among the inhabitants of the British territories in India.
इसमें यह भी प्रोविजंस था कि फ़र्स्ट टाइम प्रोविजंस था कि ब्रिटिश एजुकेशन को, इंग्लिश एजुकेशन को इंडिया में प्रमोट करने की बात भी जो थी वो 1813 के एक्ट में थी। सेकंड नेक्स्ट कह रहा है It authorized the local governments in India to impose taxes on persons. They could also punish the persons for not paying taxes. तो गाइज़ ये इतना Polity के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसमें ये प्रोविज़न था, आपको मॉडर्न इंडियन History में ये चीज पूछी जा सकती है। तो क्या है कि इस ये एक्ट जो है इंडिया के जो लोकल रूलर्स थे उनको एम्पावर करता है कि वो जिस प्रकार से चाहें वो इंडियन इनहेबिटेंट्स के ऊपर जो है वो टैक्सेस लगा सकते हैं, और अगर लोग टैक्सेस नहीं देते हैं तो उनको पुनिश भी कर सकते हैं। तो गाइज अब ये देखिए कि 1813 से ये अनदर 20 इयर्स की बात करते हैं, तो अब हम देखते हैं कि जो चार्टर एक्ट 1833 था उसमें किस प्रकार के प्रोविजंस थे। देखिए this act was the final step towards centralisation in British India. तो गाइज ये जो एक्ट था ये फाइनल एक्ट था। इस टाइम के दौरान जो है वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ इंडियन रेवोल्यूशनरीज थे, उनमें काफी काफी रोष उत्पन्न हो चुका था। तो यही कारण था कि ये जो एक्ट आता है ये अनदर कुछ सालों के लिए रेगुलेट नहीं करता। अब देखते हैं इसके प्रोविजन सब पता चल जाएगा। It made the governor general of Bengal as the governor general of India. तो गाइस इसके बाद अलग-अलग बैटल्स होती हैं, तो ये जो चार्टर एक्ट होता है 1833 का, ये कन्वर्ट कर देता है पोस्ट को, जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल है उसको क्या बना देता है, उसकी पोस्ट को अब कहा जाने लगता है governor general of India. And vested in him all civil and military powers. Thus the act created for the first time government of India. तो गाइस इससे पहले किसी एक पर्टिकुलर पार्ट के ऊपर ब्रिटिशर्स का रूल था, लेकिन 1833 का जो चार्टर एक्ट आता है इसमें अब क्या ब्रिटिशर्स कहने लगे कि ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, having authority over the entire territorial area possessed by the British in India. तो गाइस आपसे ये डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, कई बहुत सारे एग्जाम्स में ये पूछा भी जा चुका है। Lord William Bentinck was the first governor general of India. तो गाइस सती सिस्टम को इंडिया में खत्म करने का, अबॉलिश करने का भी एक काफी प्रकार से इनका योगदान रहा। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि who was the first governor general of India, तो ये कौन थे? Lord William Bentinck. It deprived the company of Bombay and Madras of their legislative powers. तो गाइस जब ये गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बन जाते हैं और जो बॉम्बे और मद्रास की लेजिस्लेटिव पावर्स थी वो भी खत्म हो जाती हैं, वो सारी वेस्ट हो जाती हैं, किसमें आ जाती हैं? गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया में। The governor general of India was given exclusive legislative powers for the entire British India. Exclusive देखिए, एक्सक्लूसिव होता है कि जो सिर्फ इसी के पास है और किसी के पास नहीं है। तो ये चार्टर एक्ट आता है जब 1833 का, तो ये एक्सक्लूसिव कि किसी भी कानून को फ्रेम करने का जो जिम्मा था वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास आ जाता है। जितना भी ब्रिटिश इंडिया था, यानी जितने भी इंडिया की टेरिटरी थी जो ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में थी, उसमें किस प्रकार के रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे, इन सारे लॉज को फ्रेम करने का जिम्मा गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को दिया जाता है, जो कौन है? Lord William Bentinck.
The laws made under the previous acts were called as regulations while laws under made under the act were called as acts. तो गाइस इससे पहले जो यानी 1833 से जो पहले लॉज बनाए गए थे उनको क्या कहते हैं, ये उनको रेगुलेशंस कहते हैं, और इसके बाद जो कानून बनाए जाते हैं उनको एक्ट्स कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं इसी के फीचर्स। तो guys it ended the activities of the East India Company as a commercial body. अब जो ट्रेडिंग काम था ईस्ट इंडिया कंपनी का वो इस चार्टर के दौरान जो है बिल्कुल खत्म कर दिया जाता है, which became a purely administrative body. It provided that the company's territories in India were held by it in trust for His Majesty, his heirs and successors. तो गाइस इस एक्ट में क्या कहा जाता है कि अब जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो कमर्शियल ऑर्गन था यानी कमर्शियल बॉडी थी वो टोटली खत्म है। अब ये एडमिनिस्ट्रेशन का काम करेगी और ये एडमिनिस्ट्रेशन का काम किसके अंडर करेगी, हिज मैजेस्टी, यानी जो ब्रिटिशर्स की जो हायरार्किकल जिसे आप कह सकते हैं कि जैसे सऊदी अरबिया में आज की डेट में मोहम्मद बिन सलमान है, यानी क्राउन के अंडर ही अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एक कमर्शियल बॉडी नहीं बल्कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी होकर इंडिया में काम करेगी। कह रहा है the Charter Act of 1833 attempted to introduce a system of open competition for selection of civil servants and stated that the Indians should not be debarred from holding any place, office and employment under the company. तो गाइस इसमें एक ये भी प्रोविजन बनाया गया था कि इंडिया में जो जैसे आज की डेट में आईएएस का एग्जाम हो, ले, होता है जो यूपीएससी लेती है, तो गाइस ये पहले भी हुआ करते थे ब्रिटिशर्स के दौरान। तो ये 1833 का एक्ट ये प्रोविजन बनाता है कि अब इंडिया में सिर्फ ब्रिटिशर्स ही सिविल सर्वेंट्स नहीं बनेंगी बल्कि इंडियन भी उसमें पार्ट ले सकेंगे। लेकिन जैसे ही ये बात होती है तो इस बात को इनकार कर देते हैं कौन, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, और फिर ये इंप्लीमेंट नहीं होती है। यानी अब तक जो सिस्टम था वो सिर्फ ब्रिटिशर्स ही हायर पोस्ट पे थे, सिविल सर्वेंट्स थे। तो गाइस इसके बाद एक और एक्ट आता है जो लास्ट एक्ट है हमारा आज का, तो ये है चार्टर एक्ट ऑफ 1853। तो इसमें क्या-क्या प्रोविजंस होते हैं? This was the last of the series of charter acts passed by the British Parliament between 1793 and 1853. तो गाइस अलग-अलग प्रकार के चार्टर्स आते हैं। सबसे पहला 1793 में, दूसरा 1813 में, तीसरा 1833 में, और ये फोर्थ और लास्ट वाला कब आता है, 1853 में। It was a significant constitutional landmark. तो अब इसके फीचर्स क्या थे? देखिए, it introduced an open competition system of selection and recruitment of civil servants, कि 1833 में भी बात की गई थी लेकिन तब इसे नहीं माना कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने, लेकिन 1853 जब आता है तो इसमें अब ये सिस्टम ओपन हो जाता है कंपटीशन का, और इसमें इंडियन के इंडियन जो लोग थे वो भी सिविल सर्विसेज के लिए अप्लाई करते थे, एग्जाम को क्लियर करके सिविल सर्वेंट्स बनते थे। The covenanted civil service was thus thrown open to the Indians also. Accordingly, the Macaulay Committee, the Committee on the Indian Civil Service was appointed in the year 1854. तो गाइस ये काफी सारे एग्जाम में पूछा जा सकता है।
कि मैकाले कमेटी किसके रिगार्डिंग थी, तो ये इंडिया को, इंडियंस को इंक्लूड करने में या फिर इंडियन सिविल सर्विसेज के रिगार्डिंग थी, जो जिसका फॉर्मेशन 1854 में हुआ। It extended the company's rule and allowed it to retain the possession of Indian territories on trust for the British Crown. तो गाइस इस चार्टर में भी ये बात की जाती है कि अब डायरेक्टली जो क्राउन इंडिया में रूल नहीं करेगा बल्कि कंपनी ही रूल करेगी, लेकिन ये कंपनी तब तक रूल करेगी जब तक ब्रिटिश क्राउन को कंपनी के ऊपर ट्रस्ट होगा। But it did not specify any particular period. लेकिन इस चार्टर ने, जैसे पहले चार्टर्स आते थे 20-20 सालों के लिए एक्सटेंड कर देते थे, इसने किसी प्रकार की एक्सटेंशन नहीं की, सीधा एक एम्बिगुअस सी टर्म दे दी कि जब तक ब्रिटिश क्राउन में ट्रस्ट है कंपनी के बीच में तो तभी तक अब कंपनी यहाँ रूल करेगी। Unlike the previous charters, this was a clear indication that the company's rule could be terminated at any time the parliament liked. तो गाइस इससे जब ये इन्होंने कोई पर्टिकुलर टाइम के लिए एक्सटेंशन नहीं दी तो इससे क्या क्लियर हो जाता है कि ब्रिटिश क्राउन जब चाहे तभी कंपनी के रूल में इंडिया को एंड कर सकती है, खत्म कर सकती है। तो गाइस अब हम क्या देखेंगे नेक्स्ट आने वाली वीडियो में। अब हमने देख लिया है ये सारा कंपनी रूल यानी 1858 तक क्या हुआ, 1853 का चार्टर लास्ट देखा। तो नेक्स्ट वाली वीडियो में हम देखेंगे कि द क्राउन प्रिंस का जो रूल रहता है 1858 में जो एक्ट आता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, तो उसमें किस प्रकार के प्रोविजंस थे, उसके बाद भी अलग-अलग प्रोविजंस कौन से हैं, और उसके बाद ये सारा डिस्कस करने के बाद हम making of the Indian constitution देखेंगे कि किस प्रकार से जो है वो अलग-अलग प्रोविजंस इन एक्ट्स से उसमें इंक्लूड किए गए हैं। तो गाइस ये जो वीडियो है ये मैं आपको बता दूं कि ये इंडियन Polity से ज्यादा आपके लिए मॉडर्न इंडियन History के लिए इंपॉर्टेंट है। तो गाइस आज की क्लास में हमने क्या देखा कि किस प्रकार से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी पहले एक सिर्फ ट्रेडिंग पार्टनर के रूप में आती थी, एक ट्रेडिंग कंपनी आती है, धीरे-धीरे एडमिनिस्ट्रेशन और कमर्शियल कंट्रोल बना लेती है, उसके बाद बंगाल में अपना होल्ड बनाती है, उड़ीसा और बॉम्बे में बनाती है, उसके बाद उसको गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया जाता है। तो गाइस किस प्रकार से सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर होता है कि पहले अलग-अलग एरियाज को अलग-अलग जो है वो राजे या रजवाड़े कंट्रोल किया करते थे, लेकिन ब्रिटिश इंडिया जैसे ही आती है तो ये सारे रजवाड़े जो हैं 1858 आने तक टोटल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस लेवल तक पहुंच जाती है कि पूरे इस एरिया को ब्रिटिश इंडिया का नाम दिया जाने लगा। तो गाइस यही है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की हिस्टोरिकल बैकग्राउंड कि किस प्रकार से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो जन्म लेता है इस आइडिया का कि किस प्रकार से पूरे इतने विशाल एरिया को एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन बनाकर पूरे एरिया को एक धागे में पिरोया जाए, यानी एक यूनिफॉर्म सिस्टम पूरे थ्रू आउट इंडिया हो। तो गाइस नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे द क्राउन रूल। तब तक आप इसको रिवाइज करें। लक्ष्मीकांत की जो बुक है गाइस पीडीएफ मैंने आपको प्रोवाइड की हुई है, या आपके पास जो भी हार्ड कॉपी पड़ी हो तो गाइज वहां से रिवाइज करें। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। गाइज इसके अलावा भी अगर आप कोई और सजेशन देना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताएं। अगर ये वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तो गाइज आप जरूर लाइक करें। आप हर एक वीडियो का पीडीएफ Almighty Guidance के यूट्यूब चैनल को टेलीग्राम पर सब्सक्राइब करके ज्वाइन करके वहां से पीडीएफ के साथ साथ द हिंदू न्यूज़पेपर, अलग अलग जो न्यूज़पेपर्स आते हैं आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं गाइस, वो सारे पीडीएफ फॉर्म में मिलते हैं। अलग अलग बुक्स भी वहां पर पीडीएफ फॉर्म में प्रोवाइड की जाती हैं। तो गाइस फेसबुक पर भी काफी इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है। तो गाइस अगर आपको ये लगता है कि इस प्रकार की वीडियोस आपके दोस्तों को भी फायदा पहुंचा सकती हैं तो आप इस चैनल को, इन वीडियोस को मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें। गाइस आपको करना क्या है कि अगर आपके किसी दोस्त ने या रिश्तेदार ने Almighty Guidance के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उन्हें सब्सक्राइब करके ये रिंग बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक करें ताकि हर एक यूट्यूब चैनल पर नई वीडियो या नोटिफिकेशन चलने से आपको तुरंत अलर्ट मिल जाए। तो गाइस वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।